रोज़ रोज़ नाश्ते में क्या बनाए, ये बहुत बड़ा टेंशन लगा रहता है सभी को। तो आज मैं पूरी पराठा ना बना के बहुत ही सिंपल सी एक रेसिपी लेके आए हैं जो कि हेल्दी भी है और टेस्टी भी है। तो रेसिपी ध्यान से देखिएगा। मैंने रात को ही चना भिगो के रख दिया था तो सुबह उसी का मैं हेल्दी और टेस्टी नाश्ता बनाने जा रही हूँ, जिसके लिए मैंने कढ़ाई गर्म कर लिया। कढ़ाई में मैंने सरसों तेल ले लिया। तेल जब अच्छे से गर्म हो जाए तो इसमें हम दो सूखी मिर्च, हल्का सा जीरा इसका फ़ोरन देंगे और जैसे ही फ़ोरन चटकने लगे तो इसमें हम दो बारीक कटा हुआ प्याज डाल देंगे। प्याज को हमें हल्का सा फ्राई करना है। यहाँ पे मैंने 50 सेकेंड्स तक प्याज को फ्राई किया है। गोल्डन ब्राउन तो एकदम नहीं होने देना है। एक बार चलिए देख लीजिए किस तरीके का प्याज इसमें हमें चाहिए। ये रहा, बस प्याज जब हल्का सा सॉफ्ट हो जाए, हल्का सा इसका कलर एकदम हल्का सा कलर चेंज हो, तब हम इसमें चने को डाल देंगे, क्योंकि यहाँ पे हमें चने को उबालना नहीं है, डायरेक्ट पकाना है। तो प्याज अगर ज़्यादा गोल्डन ब्राउन हो जाएगा तो ये चने के साथ पकाते हुए जल जाएगा। तो इसीलिए प्याज को हमें 40 टू 50 परसेंट ही कुक करना है। उसके बाद इसमें चने को ऐड कर देना है। तो यहाँ पे मैंने ये देखिए चने को डाल दिया है। इसके साथ हम इसको थोड़ी देर के लिए ढक देंगे। यहाँ पे मैंने एक मिनट के लिए एकदम लो फ्लेम पे इसको ढक के छोड़ दिया था। एक मिनट पूरे हो जाने के बाद से ये देखिए काफ़ी हद तक चना पकने लगा है। अब इसमें हमें क्या करना है, इसके अंदर अब हम स्वाद अनुसार नमक और हल्दी ले लेंगे। तो यहाँ पे पहले मैंने चार पांच हरी मिर्च और डाल दी, ये बहुत अच्छा लगता है कट करके खाने में। साथ में मैंने स्वाद अनुसार नमक और थोड़ा सा हल्दी ले लिया। नमक और हल्दी डालने के बाद से हम फिर से इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करके फिर से हम इसको एक मिनट तक लो फ्लेम पे ढक देंगे ताकि चना जो है बहुत अच्छे से कुक हो जाए। तो चलिए इसको हम ढक देते हैं। तो यहाँ पे मैंने इसको ढक दिया। एक मिनट पूरे हो जाने के बाद से इसमें मैं एकदम थोड़ा सा अदरक और लहसुन का पेस्ट यूज करूँगी, बाकी कोई मसाला इसमें नहीं डालना है। तो चलिए देखिए एक मिनट पूरा हो चुका है। यहाँ पे मैंने बारीक कटा हुआ टमाटर थोड़ा ले लिया है। एक टमाटर को मैंने बारीक काट के इसी तरीके से आप लंबे लंबे आकार में इसको कट कीजिए और साथ में अदरक लहसुन का पेस्ट डालने के बाद से अब हम इसको खुले में ही कुक करेंगे। अब इसको ढकना नहीं है। अब हम इसको एक मिनट तक ऐसे ही पकाएंगे क्योंकि चना जो है ऑलरेडी काफ़ी हद तक पक चुका है। तो बस इसको हम ऐसे ही पकाते रहेंगे जब तक ये थोड़ा सा और ड्राई ना हो जाए। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, कंटिन्यू इसको चलाते रहना। तो मैंने इसको कंटिन्यू चलाते रहा। ये देखिए एक से डेढ़ मिनट पूरे हो चुके हैं और एकदम से बन के रेडी हो चुकी है। तो चलिए अब इसको गर्मा गर्म मैं सर्व कर लेती हूँ। सुबह के ब्रेकफास्ट में कभी कभी ये घर में बनाइए, सभी को बहुत बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। ऊपर से आप बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता डाल दीजिए। धनिया पत्ता डालने के बाद से आप इसको डायरेक्ट अब सर्व कर लीजिए, धनिया पत्ता को पकाने का ज़रूरत नहीं है। तो ये रहा मेरा डिलीशियस चना बन के रेडी हो चुका है, जो कि मेरे घर में सुबह के ब्रेकफास्ट में सभी को काफ़ी पसंद आया और चना ऐसे हेल्दी भी होता है। तो रेसिपी अच्छी लगी हो तो एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। ये रही डिलीशियस सी चना जो मैं चली गर्मा गर्म खाने। और आपको अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरा वीडियो शेयर कीजिए और मुझे कमेंट करके बताइए कि मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी। तो मिलती हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर और प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरा वीडियो शेयर कीजिए। Bye bye, take care.